हेलो फ्रेंड्स, एक नया सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं आज से 33 kV relay panel slash control panel का एक प्रैक्टिकल ड्राइंग जो कि सबस्टेशन में वर्किंग है उसको लेकर हम लोग स्टडी करने वाले हैं। तो उसमें आज पहला पार्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे, DC and AC distribution for 33 kV outdoor double feeder relay panel presented by www.electricalfundaz.com। Start करने से पहले कोट ऑफ the day देखते हैं। The more innocent you are, the more blissful you will be. तो स्टार्ट करते हैं। तो अभी आप जो देख रहे हैं वो एक सिंगल लाइन डायग्राम है जो कि यार्ड में होती है। यार्ड में जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो कैसे कैसे प्लेस होते हैं उसकी वो डायग्राम है। ये एक 33 kV की बस है और ये फीडर ए है और ये फीडर बी है, ठीक है। ये है हमारा बस आइसोलेटर, ये हमारा ब्रेकर है, ये हमारी सीटी है, 3 कोर की सीटी यूज़ की है, 200 का रेशियो लिया हुआ है। ये हमारा एक आइसोलेटर है, उसके साथ में ये अर्थ आइसोलेटर भी दिया हुआ है। ये है LA, ठीक है। Same things in feeder B में भी सेम थिंग्स है, ओके। अब उसका हम लोग जनरल अरेंजमेंट देखेंगे इस रिले पैनल का। जनरल अरेंजमेंट में ये over current relay feeder A है, ये ओवर फीडर बी का ओवर करंट रिले है, ये बे कंट्रोलर यूनिट है, उसके बारे में भी देखेंगे हम लोग क्या है। ये हमारा इधर एनंसिएटर है और ये हमारे मीटर्स है, MFM metres है, ये TNC switch है, ठीक है, और ये टेस्ट ब्लॉक से नीचे। तो हमने अभी जनरल अरेंजमेंट देखा। अभी हम लोग उसका DC distribution कैसे है वो देखेंगे हम लोग। तो ये जो आप देख रहे हैं इधर, ये जो स्क्वायर, ये जो रेक्टेंगल है ये DCDB का है और ये है हमारा रिले पैनल, ठीक है। तो इसमें से पॉजिटिव गया है इधर ऐसे और नेगेटिव ऐसे गया है, पॉजिटिव और नेगेटिव। पॉजिटिव गया है हमारा XJA-01 और नेगेटिव गया है XJA-03 पे। तो पॉजिटिव और नेगेटिव इधर से ऐसे गया। फिर ये मेन MCB को गया है जो कि MCB 1 है हमारा, और वो आगे डिस्ट्रीब्यूट हुआ है various MCB through feeder A को। ये जो है ये फीडर ए को गया है, ये this MCB A MCB 1 से फीडर ए को गया है। फिर एक दूसरे MCB through DCDB through और दो वायर्स जाएंगी, वो जाएंगी J3 J4 को, ये MCB 2 को जाएंगी। MCB 2 जो है वो हमने फीडर बी के लिए DC distribution देने के लिए यूज किया है, ओके। फिर ये MCB 2 से जाएगा ये MCB through ये डिस्ट्रीब्यूट होगा फीडर 2 के, फीडर बी के लिए। तो देखते हैं डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है। MCB 11 जो है वो यूज़ किया है feeder A backup relay, over current relay को जो DC supply दिया है, और जो DC supervision के लिए ये MCB 11 use किया है। MCB 12 use किया है फीडर ए के क्लोजिंग और ट्रिप सर्किट 1 का DC supply के लिए। MCB 13 use हुआ है फीडर ए के ट्रिप सर्किट 2 के लिए। MCB 12 हुआ था क्लोजिंग एंड ट्रिप सर्किट 1 के लिए, MCB 13 trip circuit 2 के लिए हम लोग यूज करेंगे, ठीक है। और ये जो इसमें जो MCB 2 है जो फीडर बी के लिए यूज हुआ है, उसमें से MCB 21 is for over current protection, MCB 22 for trip circuit 1 and closing circuit, and MCB 23 for trip circuit 2। और MCB 24 जो है वो isolator control DC supply, isolator के लिए कंट्रोल DC supply के लिए यूज हुआ है, ओके। और ये जो है यही DC जो है वो आगे गया है हमारे बे कंट्रोलर यूनिट के लिए, ठीक है। तो इस तरह से ये DC distribution हमने देखा। AC distribution जो है AC भी दिया हुआ है रिले पैनल को, ये उसका AC का MCB है, वो यूज होता है हीटर के लिए, फिर डोर लिमिट स्विच के लिए, पैनल इल्यूमिनेशन लैम्प के लिए, पावर सॉकेट के लिए, ठीक है। तो अभी हम लोग जो देखा वो हमने ड्रॉ किया है। ये हमारा एक DCDB है, ये जो दिख रहा है आपको ये DCDB है, उसमें एक बस है पॉजिटिव का और नेगेटिव का बस है, उसमें से वेरियस MCBs निकलते हैं। हर एक फीडर के लिए एक सेपरेट MCB होता है। तो हम लोग एज्यूम करेंगे कि MCB 1 ने हमने यूज़ किया है फीडर ए के लिए, तो उसमें से दो वायर MCB से वो दो वायर निकलेंगी, ये एक पॉजिटिव की और एक नेगेटिव की, और वो जाएंगे हमारे रिले पैनल, वो रिले पैनल में, ठीक है। तो इधर हमने देखा था ये जो TBs है इधर, उसका XJA-01, XJA-01 में पॉजिटिव है, XJA-02 03 में नेगेटिव दिया है, ठीक है। उसको फेरुल हम लोग J1 और J2 use करते हैं, आप इतना याद रखिए J1 J2 use करते हैं। और क्योंकि ये फीडर है उसके लिए हमने इसको प्रीफिक्स दिया है A का, तो ये हो जाता है AJ1 और AJ2। Similarly feeder B के लिए दो वायर्स MCB2 से दो वायर्स निकलेंगी, उसको हम देंगे फेरुल BJ1 और BJ2, क्योंकि ये B feeder के लिए DC हमने यूज किया है, ओके। और ACDB है, पूरे रिले पैनल के लिए हम लोग एक ACDB देंगे H1 और H2, okay. ये फेज और न्यूट्रल है ACDB में, उसमें से एक MCB एक MCB से MCB 1 से H1 और H2 दे देंगे हम लोग, ठीक है। तो हमने आज देखा कि AC और DC distribution कैसे होता है रिले पैनल में। Thank you so much. Please share this video on WhatsApp and do visit our website www.electricalfundaz.com. Thank you very much.